So hello everyone, welcome back to SSC Crackers. तो गाइज टीचर्स डे हो गया, कैंपेन हो गया, अब पढ़ाई की बात करें हम लोग। हाँ, सबसे पहली बात कि जो भी आप लोग, आप लोगों ने विश किया था, मैंने सारे मैसेजेस देखे आपके, और उसके लिए बहुत बहुत thank you. Belated happy teachers day to all of you. और सॉरी मैं उस दिन आपके लिए नहीं आ पाया था, लेकिन चलिए हम लोग अभी अपने पढ़ाई पे ध्यान देते हैं। आपका CHSL सामने है, अभी तक हमने एडवांस मैथ्स अपना कंप्लीट कर लिया और आई, आई होप आप लोगों ने उसका प्रैक्टिस अच्छे से किया होगा और आपसे क्वेश्चंस हो रहे होंगे उसके, ठीक है। और अब हम लोग जो करने वाले वो है हमारा अर्थमेटिक पोर्शन, जिसमें पहला चैप्टर हमारा परसेंटेज का। तो हम लोग सारे जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं सबको हम लोग डील करेंगे इसमें। आज हम लोग टोटल 25 क्वेश्चंस करने वाले हैं परसेंटेज के, और आई होप आप लोग को अच्छा लगेगा ये, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें हम लोग। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, if decreasing 120 by x percent gives the same result as increasing 40 by x percent, ठीक है। यानी कि ये बोल रहा है कि अगर 120 को हम लोग x percent घटा देते हैं तो वो सेम रिजल्ट देता है कितने के, 40% ऑफ फोर्टी पर, सॉरी, 40 को हम लोग x परसेंट से बढ़ाते हैं तो, ठीक है। तो आपको बताना है कि x परसेंट ऑफ 210 यानी कि 210 का x परसेंट जो है वो कितना कम है x plus twenty percent of one eighty के, ठीक है। आसान क्वेश्चन है, जल्दी से आप लोग इसको सॉल्व करें। तब तक मैं एक, आपको एक बात बता दूं कि जितना भी आपका परसेंटेज होता है ना, उसका मैंने आपको बताया था कि फ्रैक्शन वैल्यू आप लोग याद कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अभी SSC का जो पैटर्न चल रहा है उसमें वो फ्रैक्शन वैल्यू पे बहुत ज़्यादा जोर देता है, तो इसलिए अगर आप लोग उसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेंगे तो देखिए थोड़ा सा आप लोग प्रैक्टिस करेंगे तो फ्लुएंसी उसका आ ही जाएगा। हो सकता है कि अभी आप लोग को दिक्कत आए, लेकिन आप लोग उसको प्रैक्टिस कीजिए, जितना अच्छा हो सके उतना आपके लिए बेनिफिशियल होगा, उतना टाइम बचेगा आपका, ठीक है। चलिए हम लोग फिलहाल इस क्वेश्चन पे आते हैं। तो अभी तक हो गया होगा आप लोगों का। देखिए इसको 120 को हम लोग एक्स परसेंट से घटा रहे हैं, यानी कि 120 into hundred minus x is equal to forty को एक्स परसेंट से बढ़ा रहे हैं, यानी कि 40 इंटू हंड्रेड प्लस एक्स। काटेंगे ये जाएगा 3 बार में, तो 300 minus three x is equal to hundred plus x. ये आपका माइनस थ्री एक्स इधर जाएगा तो four x is equal to three hundred minus hundred two hundred. X आपका कितना आ गया 50%, ठीक है। तो अब हमको बताना है कि x percent of 210, 50% of 210, 50% यानी कि आधा, तो 210 का 50% आपका हो जाएगा 105। उसके बाद बताना है कि x plus twenty percent of one hundred eighty यानी कि 50% प्लस 20 यानी कि seventy by hundred into one hundred eighty, double zero से डबल जीरो चला जाएगा, ये कितना हो जाएगा seven, eighteen into seven one twenty six. तो आपको बताना है कि यही जो 126 है ये एक्स परसेंट ऑफ 210 यानी कि 105 से कितना बड़ा है।
तो आप एक बात बताइए, 105 माइनस एक सौ पाँच, एक सौ छब्बीस से कितना कम, 21, किससे, 126 से, यानी कि नीचे 126 परसेंटेज के लिए 100 छः बार में आ जाएगा, ये कितना हो जाएगा हंड्रेड बाई सिक्स, यानी कि sixteen whole two by three. ये आपको याद होना चाहिए, कभी भी आपका sixteen whole two by three यानी कि हंड्रेड बाई सिक्स, ये आपको फ्रैक्शन पता होना चाहिए। नहीं पता है तो दो से काटेंगे, ये तीन बार में जाएगा, ये पचास बार में जाएगा, तो फिर भी आपका आ जाएगा sixteen whole two by three, यानी कि आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया? चलिए आगे बढ़े हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि the income of Raju is twenty percent more than his expenditure, यानी कि इनकम जो है वो एक्सपेंडिचर से बीस परसेंट ज़्यादा है। If his income is increased by sixty percent, यानी कि इनकम साठ परसेंट बढ़ जा रहा है, expenditure is increased by seventy percent, यानी कि एक्सपेंडिचर भी उसका सेवेंटी परसेंट बढ़ जा रहा है, then by what percent does his saving increase और डिक्रीज, यानी कि तो इसके बाद आपको बताना है कि उसके सेविंग पे क्या इफेक्ट होगा परसेंटेज में। ठीक है, जल्दी से इसको सॉल्व कीजिए। ये भी आपका बहुत इजी क्वेश्चन है। मैंने आपको बताया ना, आप अगर फ्रैक्शन में इसको डील करते हैं तो ये आपका बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा। हो सकता है कि अभी आपको फ्रैक्शन में दिक्कत आए, लेकिन आप इसको प्रैक्टिस कीजिए, ये आपका क्लियर हो जाएगा। चलिए देखिए हम लोग इसको, तो आपका बोल रहा है कि ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट आपका होता क्या है, मैं आपको थोड़ा थोड़ा बताते चलता हूँ। ट्वेंटी परसेंट आपका होता है वन बाई फाइव, ठीक है। तो आपको बोल रहा है कि एक्सपेंडिचर जो है, सॉरी इनकम जो है वो एक्सपेंडिचर से बीस परसेंट ज़्यादा है। तो ये मान लीजिए इनकम है, ये एक्सपेंडिचर है। तो अगर एक्सपेंडिचर उसका फाइव है तो इनकम कितना होगा, पाँच पे एक बढ़ रहा है यानी कि सिक्स हो गया। तो उसका सेविंग कितना हुआ, छः कमा रहा है, पाँच खर्च कर रहा है, यानी कि उसका एक सेविंग हो गया एक रुपया। उसके बाद बोला कि इनकम सिक्सटी परसेंट बढ़ जा रहा है, तो सिक्सटी परसेंट बढ़ने का मतलब क्या, six into six thirty six, यानी कि ये आपका हो गया नाइन पॉइंट सिक्स। ये कैसे आया देखिए बताता हूँ मैं आपको। ये सिक्स है, इस पर सिक्सटी परसेंट आपका बढ़ रहा है, ये करेंगे आप six into six thirty six, zero से जीरो गया यानी कि थ्री पॉइंट सिक्स बढ़ा, ठीक। तो थ्री पॉइंट सिक्स बढ़ा तो सिक्स पे थ्री पॉइंट सिक्स बढ़ने का मतलब नाइन पॉइंट सिक्स। ये आपको जवान पे करने आना चाहिए, ठीक है। मैं थोड़ा थोड़ा बताते चल रहा हूँ, लेकिन इसके बाद नहीं ये बताऊंगा। चलिए उसके बाद आपका बोला है कि एक्सपेंडिचर बढ़ रहा है सेवेंटी परसेंट, तो सेवेंटी परसेंट यानी कि सेवन इंटू फाइव आपका हो गया थर्टी फाइव, ये आपका हो जाएगा एट पॉइंट फाइव। अब ये कैसे, तो five into seventy by hundred, seven into five thirty five, zero से जीरो गया और एक जीरो ऊपर जाएगा तो थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। ये समझ में आ रहा है ना आप लोगों को? नहीं समझ में आ रहा तो आप खुद से प्रैक्टिस कीजिएगा एक बार, इसको देखिएगा कि आखिर ये कैसे हो रहा है। सो ठीक है, चलिए नाइन पॉइंट सिक्स उसका इनकम है, एट पॉइंट फाइव उसका एक्सपेंडिचर है, तो सेविंग कितना होगा वन पॉइंट वन का।
ठीक है, तो आपको बताना है कि परसेंटेज चेंज क्या हुआ है सेविंग में। पहले एक रुपया सेव करता था, अब 1.1 कर रहा है, यानी कि कितना बढ़ा है, पॉइंट वन, पॉइंट वन बढ़ा है कितने पे, एक रुपए पे। परसेंटेज के लिए इंटू हंड्रेड करेंगे, ये डेसिमल नीचे जाएगा, एक काट देगा, यानी कि आपका 10% इंक्रीमेंट हो रहा है। आपका option C it increases by 10% correct हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया? ये वाला अगर नहीं समझ में आया होगा तो आप लोग खुद से एक बार करेंगे, फिर आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़े हम लोग फिलहाल। अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि the income of A is 25% more than that of B, यानी कि ए का इनकम जो है बी से 25% ज़्यादा है। The income of C is 65% less than the sum of the incomes of A and B, यानी कि सी का जो इनकम है ए और बी दोनों के इनकम को मिला करके उससे 65% कम है। तो आपको बताना है कि income of C is what percent less than the income of A, यानी कि सी का जो इनकम है वो ए के इनकम से कितना परसेंट कम है। ठीक है, सॉल्व कीजिए इसको, कुछ नहीं करना है इसमें भी, बस थोड़ा सा आपको कैलकुलेट करना है, आपका आंसर आ जाएगा। हो गया क्या? देखिए हम लोग इसको, इनकम ऑफ ए जो है आपका बोला है कि बी से 25% ज़्यादा है, यानी कि ए और बी 25% का आपका मतलब होता है वन बाई फोर। तो अगर बी का 4 है तो ए का 25% ज़्यादा होने का मतलब वन बाई फोर था ना हमारा, तो ऊपर में 1 था, तो फोर प्लस वन हमारा हो जाएगा 5। <laughs> ये आप लोग को समझना होगा, हो सकता है कुछ लोगों को दिक्कत हो रही होगी, लेकिन इसको प्रैक्टिस कीजिएगा आप लोग तो हो जाएगा इसका। आप लोग क्या करते होंगे, अगर 25% ज़्यादा है तो इसको आप 100 लिखते होंगे, इसको 25% बढ़ा के 125 लिखते होंगे, तो यही तो है ना आपका, 25 से काटेंगे तो ये 4 बार में, ये 5 बार में, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे तो आपका कैलकुलेशन ईजी हो जाएगा थोड़ा। चलिए उसके बाद बोला है कि सी का जो है वो 65% कम है ए और बी दोनों को मिलाने पे, यानी कि मान लीजिए कि ये आपका सी है और ये आपका है ए प्लस बी, तो मान लीजिए कि ये आपका 100 है तो ये कितना हो जाएगा आपका 65% कम है, यानी कि 35 काटेंगे तो ये आपका हो जाएगा 7, ये आपका हो जाएगा 20। तो अब हमको सबका अलग अलग चाहिए, तो ए प्लस बी यहाँ पे कितना आ रहा है 20 और ए प्लस बी यहाँ पे कितना आ रहा है, ये आपका आ रहा है 9। तो चलिए हम लोग इसको इक्वेट करते हैं, यहाँ पे इंटू नाइन करेंगे, यहाँ पे इंटू ट्वेंटी करेंगे, तो A is to B is to C हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 100। बी से तो हमको कोई मतलब ही नहीं है, सी हमको चाहिए, तो सी इंटू ये सेवन इंटू नाइन कितना हो जाएगा हमारा 63। तो हमको बताना है कि income of C is what percent less than the income of A, यानी कि ए से कितना परसेंट कम है। तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे देखिए ए अगर 100 है, सी 63 है, तो ये कितना कम हो रहा है, ये आपका 37 कम हो रहा है, तो आपका 37 है 100 पे, यानी कि परसेंटेज पे भी आपका कितना हो जाएगा, 37% आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तो परसेंटेज निकालने की जरूरत था ही नहीं, आपका सिंपली 100 पे डील कर रहा था। ठीक है, चलिए आगे बढ़े हम लोग। फोर्थ क्वेश्चन है आपका कि the income of A is 50% more than that of B, यानी कि बी से 50% ज़्यादा इनकम है ए का। ठीक है, if the income of A is increased by 40%, यानी कि ए के इनकम को 40% बढ़ा दिया जा रहा है, and income of B is increased by 90%, यानी कि बी के इनकम को 90% बढ़ाया जा रहा है, then the percentage increase in their combined income will be, यानी कि दोनों को मिला करके इनकम में कितना इंक्रीमेंट आ रहा है यही आपको बताना है। बस जल्दी से सॉल्व कर लीजिए इसको। चलिए देखिए हम लोग इसको। यहाँ बोल रहा है आपका कि ए का इनकम जो है बी से 50% ज़्यादा है। 50% का मतलब होता है 1/2, तो अगर बी आपका 2 है तो ये कितना हो जाएगा आपका 3। ठीक है, चलिए इसके बाद बोला है कि if income of A is increased by 40%, तो मैंने आपको क्या बताया था 40% है तो 40 इंटू थ्री कितना होता है आपका 120, यानी कि 1.2 बढ़ रहा है, तो ये आपका कितना हो गया है 4.2। उसका बी का जो इनकम है वो 90% बढ़ रहा है, यानी कि 9 इंटू टू एटीन, वन पॉइंट एट, यानी कि ये आपका हो जाएगा 3.8। ठीक है, ये कैसे वो समझ में आया ना, ये आपको समझना होगा। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो इस, इसका प्रैक्टिस कीजिए और डेवलप कीजिए अपने माइंड में कि हाँ ये हो कैसे रहा है। चलिए, तो पहले इन लोगों का कंबाइंड इनकम क्या है, थ्री प्लस टू फाइव, अब कितना हो रहा है 4 और 3 7 और 1 8। ठीक है, पहले 5 था अब 8 हो रहा है, तो इंक्रीमेंट कितने का हुआ 3 का, कितने पे 5 पे, परसेंटेज के लिए 100, ये जाएगा 20 बार में, 60% इंक्रीमेंट आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये वाला आपको समझना ही होगा। ठीक है, आप इसको बार बार प्रैक्टिस करेंगे आपका सिंपल ये दिमाग में उसके बाद होने लगेगा, नहीं तो आप इसको इतना लिखेंगे ना तो एग्जाम में इतना टाइम नहीं रहेगा आपके पास। ठीक है, आपको 60 मिनट्स में 100 क्वेश्चन करने हैं और आपको कट ऑफ अगर पार करना है, अच्छा मार्क्स लाना है, तो आपको मिनिमम 160 150 पे जाना ही होगा। तो 150 का मतलब होता है आपको मिनिमम 65 टू 80 क्वेश्चन, सॉरी 70 80 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना ही करना होगा। ठीक है, तो 60 मिनट में अगर उत-, उतना करना है तो थोड़ा सा कैलकुलेशन को फास्ट करना होगा, प्रैक्टिस कीजिए, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, समझ में आने लगेगा सब कुछ। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
फिफ्थ क्वेश्चन आपके सामने है कि when the price of an item was reduced by 20%, यानी कि कोई आइटम है उसके प्राइस को हम लोग 20% कम कर दे रहे हैं, then its sale increases by X percent, तो उसका सेल जो है वो एक्स परसेंट से बढ़ जा रहा है, ठीक है। तो if there is an increase of 60% in the receipt of revenue, तो जो उससे टोटल रेवेन्यू जनरेट होता था उसमें अब 60% का इंक्रीमेंट हो रहा है, तो आपको बताना है कि एक्स का वैल्यू क्या है, यानी कि जो उसका सेल जो बढ़ा है उसका वैल्यू क्या है आपको बताना है। इजी क्वेश्चन है, जल्दी से इसको सॉल्व कीजिए। चलिए हो गया क्या, देखिए हम लोग इसको। मान लीजिए कि पहले 10 लोग खरीदते थे, सॉरी 10 रुपए एक का दाम था, ठीक, और 10 लोग उसको खरीद रहे थे, तो टोटल रिवेन्यू कितना जनरेट हो रहा था, 100 रुपीज़ का, ठीक है। अब उसका दाम जो है वो 20% कम किया जा रहा है, तो 20% कम करने का मतलब क्या, 2 रुपया कम, यानी कि ये हो जाएगा आपका 8, ठीक है। और मान लीजिए कि ये उसका कोई अब नया, नए जो जितने लोग हैं टोटल वो अब वाई है, ठीक है, ये इंक्रीमेंट नहीं है, अब टोटल नए लोग वाई है, तो अब रेवेन्यू कितना जनरेट हो रहा है, रेवेन्यू 60% बढ़ जा रहा है, यानी कि 160, काटेंगे ये आपका हो जाएगा 20। चलिए, तो आपका वाई का मतलब कि अब जो नए लोग हैं वो कितने हैं टोटल 20, पहले कितने लोग थे 10, इंक्रीमेंट कितने का हुआ, यानी कि एक्स परसेंट आपका कितना हो जाएगा, इंक्रीमेंट हुआ 10 से 20 आपका गया तो 10 का कितने पे, 10 पे इंटू 100, 10 से 10 जगह ये आपका हो जाएगा 100%, यानी कि आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आपके पहले 10 लोग थे, ठीक है, 10 लोग आपका सामान खरीद रहे थे, अब 20 लोग आपका सामान खरीद रहे हैं, यानी कि कितना आपका सिंपली 2 गुना हो गया। तो 2 गुना के केस में क्या होता है आपका, कभी भी आपका डबल होता है कुछ भी, यानी कि उसका 100% बढ़ता है, ठीक है। 100 से आपका 200 हो रहा है, यानी कि क्या डबल हो रहा है और 100% ये बढ़ रहा है, ठीक है, समझ में आ रहा है ना ये बात। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। सिक्स्थ क्वेश्चन आपके सामने है कि Sudha saves 15% of her income, यानी कि सुधा जो है वो अपने इनकम का 15% सेव कर लेती है। If her expenditure increases by 20%, यानी कि जो उसका एक्सपेंडिचर है वो 20% से बढ़ जा रहा है। And saving increases by 60%, यानी कि सेविंग जो है वो 60% से बढ़ जा रहा है। तो आपको बताना है कि percentage increase in her income, यानी कि उसका इनकम कितने परसेंट इंक्रीज हुआ है, यही आपको बताना है कि उसका एक्सपेंडिचर भी बढ़ जा रहा है और इन, ये सेविंग भी उसका बढ़ जा रहा है कितने परसेंट से, 20 और 60% से। कुछ खास है नहीं इस क्वेश्चन में भी, बहुत इजी क्वेश्चन है, जल्दी से इसको सॉल्व कीजिए।
चलिए देखिए हम लोग इसको, तो ये होता है आपका इनकम, एक होता है आपका एक्सपेंडिचर और एक होता है आपका सेविंग। तो सेविंग है आपका 15%, टोटल मान लीजिए इनकम उसका है 100, एक्सपेंडिचर कितना हो जाएगा 85। चलिए इसके बाद हमको क्या बोल रहा है कि एक्सपेंडिचर 20% से बढ़ जा रहा है। देखिए 20% का बढ़ने का मतलब क्या हुआ कि 85 इंटू ट्वेंटी आपका हो जाएगा 17% बढ़ेगा, ठीक है। तो 17% बढ़ने का मतलब ये आपका हो जाएगा 102। देखिए ये आपको अगर नहीं समझ में आ रहा है कि 17% कैसे बढ़ा, देखिए 20% बढ़ रहा है कितने पे, 85 पे। तो आप भी सोच सकते हैं कि 85 इंटू टू कितना, 170। तो 170 का मतलब ये एक जीरो, ये एक जीरो, दो जीरो नीचे से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप अपने दिमाग में कैलकुलेट करना सीखिए कि 20% है यानी कि एक जीरो से एक जीरो जाएगा, फिर 85 इंटू टू कितना 170, तो एक जीरो से एक जीरो वो चला जाएगा, तो हमारा कितना बचेगा 17, और 85 प्लस 17 करेंगे तो कितना होगा हमारा 102, ठीक है। ये आप थोड़ा सा दिमाग में कैलकुलेट करना सीखिए, तभी आपका एग्जाम में टाइम बचेगा इससे, ठीक है। चलिए अगला हमारा बोल रहा है कि सेविंग इंक्रीजेज बाय 60%, सेविंग जो हमारा 60% बढ़ जा रहा है, यानी कि 15 इंटू सिक्सटी करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा 900 डिवाइडेड बाई 100, ठीक। 15 इंटू सिक्सटी बाई हंड्रेड करेंगे तो ये जीरो से ये जीरो जाएगा, 15 इंटू सिक्स नाइन्टी, एक जीरो से ये एक जीरो चला जाएगा, यानी कि 9 बढ़ेगा आपका। तो 15 प्लस 9 कितना 24। आपका एक्सपेंडिचर 102 है, सेविंग वन ये 24 है, तो इनकम कितना हो जाएगा आपका 102 प्लस 24 यानी कि 126, ठीक है। तो आपको बताना है कि percentage increase in our income, आपका पहले कितना था 100 था, अब कितना हो रहा है 126, कितने का इंक्रीमेंट 26 का, कितने पे 100 पे, यानी कि आपका परसेंटेज चेंज कितना हो जाएगा 26% का आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक। कभी भी आपका 100 पे चेंज हो तो आप सिंपली उसी को परसेंटेज मान लीजिए, क्यों, क्योंकि आपका 26 into hundred divided by hundred into hundred करेंगे तो ये आपका 100 से 100 कैंसिल ही हो जाएगा, ठीक। तो इसलिए आपका 26% ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। और ये आप लोग थोड़ा सा ध्यान देंगे, इस पर मैं बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि आपका बहुत टाइम बचाएगा एग्जाम में, ठीक है। चलिए आगे बढ़े हम लोग। सेवेंथ क्वेश्चन आपके सामने है कि A is A is twenty percent less than B, यानी कि ए जो है आपका बी से 20% कम है। C is thirty percent more than D, C आपका डी से 30% ज़्यादा है। D is twenty five percent less than A, D आपका ए से 25% कम है। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा रिलेशन जो है वो करेक्ट है, यानी कि सी और बी के बीच में क्या रिलेशन होगा आपको बताना है, क्योंकि जितना भी ऑप्शन है आपका सी और बी के बीच के रिलेशन का है, ठीक।
आपको तीन के बीच का रिलेशन दे रखा है, एक आपको खुद से नया रिलेशन फॉर्म करना है, ठीक। इजी क्वेश्चन है, आप कर सकते हैं इसको, इजीली कर सकते हैं। समझ में आ रहा है ना करना क्या है इसमें? देखिएगा हम लोग इसको, देखिए ए बोला है आपका बी से 20% कम है, यानी कि ए बाई बी आपका क्या हो जाएगा, मान लीजिए कि बी आपका 5 है, क्यों? क्योंकि आपका 20% होता है वन बाई फाइव, तो बी आपका 5 है तो ए कितना हो जाएगा आपका 4। बी बाई सी आपका हो जाएगा 30% का मतलब होता है आपका थ्री बाई टेन, यानी कि ये 10 है, बी आपका 30% ज़्यादा है, यानी कि 10 पे 3 बढ़ेगा तो ये आपका हो जाएगा 13। डी बाई ए आपका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका डी 25% कम है ए से, तो 25% का मतलब होता है वन बाई फोर, 25% का कमी आ रहा है तो यानी कि 4 पे 1 का कमी आएगा तो ये आपका हो जाएगा 3, ठीक है। चलिए हमको सी और बी के बीच का रिलेशन बताना है। सॉरी यहाँ पे बी और सी है ना, हाँ ठीक है। C is 30% more than D, एक यहाँ पे गलती हो गया है, यहाँ पे सी और यहाँ पे होगा आपका डी, यानी कि सी और डी का है आपका थर्टीन बाई टेन का। तो हमको बी और सी पे जाना है। तो एक बात बताइए, हमको यहाँ पे डायरेक्ट कोई रिलेशन दिख नहीं रहा है, तो कहीं ना कहीं से हमको सी और बी को एक जगह करना है, तो कुछ ना कुछ इधर उधर करना होगा। यहाँ पे हम लोग देखें तो ये आपका क्या हो जाएगा, A is equal to four B by five, दिख रहा है क्या हमको? A is equal to four B by five अगर हमको यहाँ से दिख गया है तो हम लोग इसमें पुट कर देते हैं ए का वैल्यू। तो डी बाई ए की जगह पे क्या हो जाएगा, फोर बी डिवाइडेड बाई फाइव करेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, ऊपर में चला जाएगा, is equal to three by four, चार से चार कैंसिल हो जाएगा, हमारा डी हो जाएगा क्या, थ्री बी बाई फाइव, ठीक। डी हमारा आ गया थ्री बी बाई फाइव, बस हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब इसमें हम लोग पुट कर देंगे डी का वैल्यू, तो हमारा क्या आ जाएगा, बी और सी के बीच का रिलेशन आ जाएगा। बस तो हम लोग इसमें देखें तो सी डिवाइडेड बाई डी की जगह क्या होगा, थ्री बी, और हमारा नीचे में पाँच है तो ये ऊपर में आ जाएगा, इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, thirteen by ten. C is equal to हमारा हो जाएगा thirteen into three divided by five into ten into B, ठीक है, यही होगा ना हमारा। अब देखिए आप एक बात बताइए, यहाँ पे आपका क्या नीचे में आ रहा है फाइव इंटू टेन, लेकिन ये कटने वाला है नहीं, नीचे में फिफ्टी बन रहा है, तो हम लोग एक दिमाग लगा सकते हैं क्या, ऊपर नीचे हम लोग टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देते हैं। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, आपका नीचे में हंड्रेड बन जाएगा। तो अगर हमारा हंड्रेड बन गया तो जो भी आएगा हम लोग सिंपली दो डिजिट के बाद डेसिमल लगा देंगे। तो thirteen into three thirty nine into two seventy eight, यानी कि आपका हो जाएगा zero point seven eight times B, यानी कि C is equal to zero point seven eight B आपका ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया? कुछ था नहीं इसमें, बस थोड़ा सा कैलकुलेशन करना था। जिनको नहीं समझ में आया वो एक क्वेश्चन और आएगा ऐसा ही, आप उसमें समझ लीजिएगा। ठीक, फिलहाल हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है आपका, the price of two articles are in ratio four is to five, यानी कि दो आर्टिकल है उसके प्राइस का रेशियो है फोर इज टू फाइव में। If the price of first article increased by X percent and that of the other article decreased by thirty percent, ठीक है, यानी कि एक का इंक्रीज कितने का हुआ एक्स परसेंट से, दूसरे का डिक्रीज हुआ कितने से, थर्टी परसेंट से, then the new prices of A and B are in the ratio of ten is to seven, यानी कि इतना करने के बाद उनका नया प्राइस क्या हो रहा है टेन इज टू सेवन के रेशियो में। तो आपको बताना है कि एक्स का वैल्यू क्या होगा। ठीक है, बस सॉल्व कर दीजिए इसको जल्दी से। अभी तक आप लोग इतने कैपेबल हो गए होंगे कि इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। चलिए, इतना टाइम काफ़ी था। देखिए ये हमारा ए और ये है हमारा बी। इसका पहले रेशियो कितना था, फोर इज टू फाइव का था, और अब नया रेशियो कितना आ रहा है, टेन इज टू सेवन का आ रहा है। लेकिन हमको बोल क्या रखा है कि इसमें तो एक्स परसेंट का कुछ हो रहा है, लेकिन जो बी है उस पर क्या हो रहा है, थर्टी परसेंट का डिक्रीमेंट हो रहा है। तो थर्टी परसेंट का मतलब क्या, फाइव इंटू थ्री की जगह तो फिफ्टीन, यानी कि वन पॉइंट फाइव का आपका डिक्रीमेंट हो रहा है। तो फिफ्टीन सॉरी फाइव में वन पॉइंट फाइव का डिक्रीमेंट का मतलब क्या, थ्री पॉइंट फाइव। ठीक, तो अगर आपका सेवन दे रखा है रेशियो में वैल्यू, यहाँ पे एग्जैक्ट वैल्यू कितना है थ्री पॉइंट फाइव, तो सात का वैल्यू अगर थ्री पॉइंट फाइव जा रहा है आपका, तो दस का वैल्यू आपका क्या हो जाएगा, दस का आपका हो जाएगा पाँच होगा ना। समझ में आया ना कैसे हुआ। सात का वैल्यू आपका कितना आ रहा है इसके अकॉर्डिंग थ्री पॉइंट फाइव आ रहा है। ठीक, तो दस का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका पाँच, यानी कि चार से हमारा पाँच हो रहा है, तो बढ़ा कितना, एक, कितने पे, ओरिजिनल वैल्यू हमारा फोर परसेंटेज के लिए हंड्रेड करेंगे, चार से ये सिंपली कट जाएगा पच्चीस बार में, यानी कि पच्चीस परसेंट का इंक्रीमेंट हमारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। समझ में आया ना इसमें क्या किया। देखिए आपका बोल क्या है कि पहले रेशियो था फोर इज टू फाइव का, अब रेशियो है टेन इज टू सेवन का। ठीक, लेकिन आपका बोल क्या रहा है कि पहले वाले पे जो बी है उसमें थर्टी परसेंट का डिक्रीमेंट हो रहा है। थर्टी परसेंट का डिक्रीमेंट का मतलब क्या, फाइव पे थर्टी परसेंट का डिक्रीमेंट यानी कि वन पॉइंट फाइव का कमी, यानी कि थ्री पॉइंट फाइव। लेकिन ये थ्री पॉइंट फाइव हमारा कितने के बराबर दे रखा है, थ्री पॉइंट फाइव हमको सेवन के बराबर दे रखा है। थ्री पॉइंट फाइव अगर हमारा सेवन है तो टेन क्या हो जाएगा हमारा, टेन हो जाएगा हमारा फाइव के बराबर। चार से हम लोग पाँच पहुंच रहे हैं, यानी कि एक का बढ़ा बढ़ा हमारा, ठीक, तो एक बढ़ा कितने पे, चार पे, यानी कि परसेंटेज में हो गया हमारा ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। चलिए आगे बढ़े हम लोग। फिर से आपका सेम क्वेश्चन है सेवेंथ क्वेश्चन के जैसा कि sorry A is twenty percent less than B, यानी कि यहाँ भी आपका ए दे रखा है बी से बीस परसेंट कम है। C is twenty percent more than D, यहाँ पे सी आपका बी से बीस परसेंट ज़्यादा है। D is twenty five percent less than A, then which of the following is true. वहाँ पे बस आपका यहाँ पे थर्टी परसेंट था, यहाँ पे आपका ट्वेंटी परसेंट आ गया, बाकी पूरा सेम है। तो इसलिए जल्दी से इसको सॉल्व कर लीजिए, और जिनको भी नहीं समझ में आया वो एक बार फिर से देख लेंगे तो आई होप क्लियर हो जाएगा आप लोगों का। चलिए हो गया क्या, देखते हैं हम लोग इसको। तो यहाँ भी आपका क्या दे रखा है कि ए जो है वो बी से बीस परसेंट कम है, यानी कि ए बाई बी क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी परसेंट मतलब वन बाई फाइव, तो ये आपका हो जाएगा फाइव और कम ही आ रहा है यानी कि four by five. C twenty percent more than D, यानी कि सी बाई डी आपका क्या हो जाएगा, ये ट्वेंटी परसेंट का मतलब क्या हो जाएगा वन बाई फाइव, यानी कि फिर से फाइव, लेकिन यहाँ पे क्या है ज़्यादा है, यानी कि आपका हो जाएगा सिक्स। उसका डी बाई ए हम लोग करें तो डी आपका पच्चीस परसेंट कम है, तो पच्चीस परसेंट का मतलब आपका होता है वन बाई फोर, यानी कि ये आपका फोर और पच्चीस परसेंट का कम ही आ रहा है, यानी कि ये आपका हो जाएगा थ्री, ठीक। तो इसके बाद हमको बताना है फिर से कि बी और सी के बीच का रिलेशन क्या होगा, तो बस इसको हम लोग कर लेंगे सॉल्व। ये आपका ए इज इक्वल टू हो जाएगा फोर बी बाई फाइव, इसको पुट करेंगे इसमें तो D divided by four B into five हो जाएगा आपका is equal to three by four, चार से आपका चार कैंसिल हो जाएगा, B sorry D is equal to आपका हो जाएगा three B divided by five. इसमें पुट करेंगे हम लोग तो C divided by three B into five is equal to six by five, ठीक। तो इसके बाद आपका ये क्या हो जाएगा, C is equal to six into three divided by five into five into B. यहाँ पे आपका क्या हो रहा है फाइव इंटू फाइव यानी कि पच्चीस, यानी कि ऊपर नीचे हम लोग चार से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक। क्यों हमको हंड्रेड बना देना है किसी तरह, क्योंकि हमारा कैंसिल हो नहीं रहा है, तो उतना हम लोग डेसिमल क्यों करने जाएंगे, सिंपली हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये आपका कितना हो जाएगा four into three twelve, twelve into six seventy two, यानी कि ये आपका हो जाएगा zero point seven two B, आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक। C is equal to zero point seven two times B. I think अभी समझ में आ गया होगा आप लोगों को, नहीं समझ में आया है अगर अभी भी तो आप लोग खुद से प्रैक्टिस करेंगे, बार बार इसको देखिए, आपको समझ में आ जाना चाहिए, क्योंकि इससे अच्छे से नहीं समझाया जा सकता इसको, ठीक। चलिए आगे बढ़े हम लोग।
टेंथ क्वेश्चन आपके सामने है कि Surabhi spend 75% of her income, यानी कि सुरभि अपने इनकम का 75% खर्च कर देती है। हर इनकम इंक्रीजेज बाई 20%, यानी कि उसका इनकम अगर 20% बढ़ जा रहा है और सेविंग जो है वो 1% कम हो रहा है, तो बताना है कि percentage increase in her expenditure, यानी कि उसके एक्सपेंडिचर में कितने परसेंट का इंक्रीमेंट होगा जब उसका इनकम जो है वो 20% बढ़ गया और सेविंग जो है वो 1% का कमी आ गया है। ठीक, जल्दी से इसको सॉल्व कर लीजिए। चलिए देखिए हम लोग, तो एक होता है हमारा इनकम, एक होता है हमारा एक्सपेंडिचर और एक होता है हमारा सेविंग। तो पहले हमारा मान लीजिए कि इनकम 100 है, एक्सपेंडिचर 75 दे रखा है हमको, तो सेविंग कितना हो गया हमारा 25 का। ठीक, अब नया हमारा इनकम क्या बोला है, इनकम 20% बढ़ रहा है, यानी कि ये हो गया आपका 120। ठीक, उसके बाद बोला है कि सेविंग डिक्रीज हो रहा है 1% से, 1% से डिक्रीज होने का मतलब क्या हुआ, 25 का 1% कितना, 0.25। क्यों? क्योंकि 25 इंटू वन हो गया आपका 25 डिवाइडेड बाई 100 यानी कि 0.25। तो 25 पे 0.25 का कमी हो रहा है, यानी कि ये कितना हो गया आपका 24.75। ठीक है, आपका इनकम है 120, सेविंग है 24.75, तो आपका एक्सपेंडिचर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 0.25 और 119 माइनस 24 यानी कि ये आपका हो जाएगा 95। ठीक, पहले था आपका 75, अब आपका हो गया 95.25, तो आपका परसेंटेज इंक्रीमेंट कितने का हुआ, ये आपका हुआ 20.25 डिवाइडेड बाई कितने पे, 75 पे, परसेंटेज के लिए इंटू 100 करेंगे तो आपका पॉइंट उड़ जाएगा ये, इससे 75 को 25 से काटिए 3 बार में, ये काटेंगे तो 200 यानी कि 8 बार में, 25 यानी कि 1 बार में, ठीक, 3 से काटेंगे तो आपका कितने बार मिल जाएगा 27 टाइम्स, यानी कि आपका 27% का इंक्रीमेंट हो रहा है, आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आना कैसे कि इसको आपका 1% आपका सेविंग डिक्रीज हो रहा था, यानी कि आपका कितना हुआ 24.75, आपका एक्सपेंडिचर आ गया 95.25, 75 से 95.25 हम लोग गए हैं, यानी कि 27% का हमारा इंक्रीमेंट हुआ है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका कि the income of A is 40% more than that of B, यानी कि ए का जो इनकम है वो 40% ज़्यादा है बी से। A got 25% rise in his income, यानी कि ए के इनकम में 25% इंक्रीमेंट हो गया, बी 40% इनकम राइज हुआ है, तो आपको बताना है कि the percentage increase in the combined income of A and B. ऐसा क्वेश्चन हम लोग आज ही कर चुके हैं, इसलिए इसको जल्दी से सॉल्व कर लीजिए।
ए और बी दोनों का इनकम बढ़ रहा है कितना कितना, 25% और 40%, तो टोटल कितना कंबाइंड इनकम में इंक्रीमेंट हो आपको जल्दी से बताना है, इतने में हो जाना चाहिए। चलिए देखिए हम लोग इसको, तो आपका बोल रहा है कि ये ए है, ये बी है, ठीक है। ए का इनकम 40% ज़्यादा है किससे, बी से। 40% का मतलब क्या होता है, टू बाई फाइव, यानी कि अगर बी फाइव है तो ए कितना हमारा, ए सेवन है, ठीक। इसके बाद क्या बोला हमारा कि ए का जो इनकम है वो 25% बढ़ गया है, तो 25% का मतलब क्या, 25 इंटू सेवन जब आप करेंगे तो ये आपका हो जाएगा 175, यानी कि 1.75 का इंक्रीमेंट हुआ। तो 7 पे 1.75 का इंक्रीमेंट यानी कि 8.75। ये आपको समझना होगा, ये जो हो रहा है ना, ये कि हाँ कैसे ये कितना इंक्रीमेंट हो रहा है, ये आपको कैलकुलेट करने आना होगा, ठीक है। आप इसको समझिए कैसे कैलकुलेट हो रहा है। उसका बी जो है वो 40% बढ़ रहा है, यानी कि पच्चीस, ये पाँच में 40% बढ़ाएंगे तो कितना बढ़ेगा आपका, फाइव इंटू फोर्टी यानी कि 200, यानी कि 2 बढ़ेगा, तो 5 पे 2 बढ़ेगा तो 7। पहले कितना था हमारा टोटल इनकम 12, अभी कितना हमारा 8 और 7 15, यानी कि 15.75, ठीक है। 12 से आपका 15.75 बढ़ रहा है, 75 हो रहा है, यानी कि आपका इंक्रीमेंट कितने का हुआ, 3.75 का, कितने पे, तो 12 पे। परसेंटेज के लिए आप करेंगे 100, ये आपका पॉइंट से पॉइंट चला जाएगा, ये आपका कितना होगा ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, बचेगा आपका एक, यानी कि ट्वेल्व वन जा थर्टी वन पॉइंट कुछ कुछ आपका एक ही है, ऑप्शन 1 यानी कि यही आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया ना कैसे कि इसको, ये आपका जो हो रहा है ना कि 1.75 कैसे बढ़ रहा है, ये आपको थोड़ा सा आना चाहिए, ठीक, कैलकुलेट करना सीखिए थोड़ा सा इसको। चलिए आगे बढ़े हम लोग। हम्म, अगला आपका बोल रहा है कि the radius of a sphere is reduced by 40%, यानी कि एक स्फीयर है उसका रेडियस जो 40% से कमी आ रहा है, तो by what percent will its volume be decrease, तो इसके वॉल्यूम में कितने का डिक्रीमेंट आएगा ये आपको बताना है। चलिए हो गया क्या, देखिए इसमें आप लोग कंसेक्यूटिव वाला अगर लगाएंगे तो थोड़ा सा ये बहुत लंबा चला जाता है, ठीक, इसलिए मैं उसको प्रेफर नहीं करूँगा। आपका देखिए स्पीयर है, इसका जो वॉल्यूम है वो किस पर डिपेंड करता है, ये रेडियस के क्यूब पे डिपेंड करता है। तो कभी भी आपका अगर तीन टर्म वाला आता है तो इसमें अगर आप रेशियो पे जाते हैं तो वो आपका ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। फोर्टी परसेंट का मतलब क्या होता है आपका टू बाई फाइव, यानी कि पहले मान लीजिए कि इनिशियल और ये है आपका फाइनल। तो इनिशियल कितना था आपका फाइव, डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, रिड्यूस्ड बाई फोर्टी परसेंट, यानी कि पाँच पे दो का कमी आ रहा है, यानी कि फाइनल कितना आपका है तीन, ये आपका तीन बार हो रहा है, यानी कि पाँच तीन पाँच तीन, ये आपका कितना होगा five into five twenty five into five one hundred twenty five, three into three nine into three twenty seven, यानी कि आपका एक सौ पच्चीस से कितना हो जा रहा है सत्ताईस। तो आपको बता रहा है कि by what percent its volume decrease, पहले एक सौ पच्चीस था, अब कितना हुआ सत्ताईस, यानी कि कितना घटा आपका नाइन्टी एट घटा, कितने पे वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव पे। परसेंटेज के लिए आप करेंगे हंड्रेड चार बार में पाँच बार में, ये आपका हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट एट, यानी कि कितना हो जाएगा एट एट जा सिक्सटी फोर, यानी कि पॉइंट फोर आपका आना चाहिए। एक ही ऑप्शन है आपका, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। आप इसको मल्टीप्लाई करना चाहें तो बिल्कुल कीजिए, एट एट जा सिक्सटी फोर बचा आपका कितना सिक्स, एट नाइन जा सेवेंटी टू और प्लस सिक्स आपका कीजिएगा तो ये आपका हो जाएगा सेवेंटी एट पॉइंट फोर परसेंट, आपका ऑप्शन भी यहाँ से भी करेक्ट हो जाएगा। ठीक, देखिए अब यही आप इसमें कंसेक्यूटिव लगाएंगे तो थोड़ा सा ये लंबा चला जाएगा, पहले आप इसको दो पे निकालेंगे फिर आप उसको तीन पे निकालेंगे तो वो कंफ्यूजिंग भी हो जाता है। यहाँ पे आपका क्लियर कट होता है। अगर ये नहीं समझ में आया आपको तो आप बिल्कुल बेसिक आप जा सकते हो, उस पर कंसेक्यूटिव लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं उसमें, लेकिन ये आपका जो है थोड़ा सा टाइम बचा देता है। ठीक, चलिए आगे बढ़े हम लोग। अगला आपका जो ये क्वेश्चन, ये भर भर के पिछले बार आया था, ये 2018 सीजीएल में ये क्वेश्चन भर भर के आया था, इसलिए इसको बहुत अच्छे से कीजिएगा। चलिए बोला आपका the price of sugar is increased by twenty percent, ठीक, यानी कि शुगर का जो प्राइस है वो बीस परसेंट बढ़ जा रहा है। A person wants to increase his expenditure by eight percent only, यानी कि उसको सिर्फ जो है अपने एक्सपेंडिचर में आठ परसेंट बढ़ाना है। Then why by what percent should he decrease his consumption, यानी कि उसको अपने कंजम्पशन में कितना का कमी लाना है ये आपको बताना होगा। चलिए हो गया क्या, देखिए मान लीजिए कि पहले हंड्रेड खर्च होता था, ठीक है, अब क्या बोला है कि बीस परसेंट का इंक्रीमेंट हो रहा है उस पर, तो अब कितना हो जा रहा है एक सौ बीस, लेकिन उसको खर्च कितना करना है, उसको एट परसेंट ही बढ़ाना है, यानी कि उसको कितने पे जाना है एक सौ आठ पे, यानी कि एक सौ बीस को हमको एक सौ आठ पे लाना है, तो कमी कितने का करना होगा बारह का, कितने पे एक सौ बीस पे, तो परसेंटेज के लिए क्या होगा Twelve divided by one twenty into hundred, बारह से आ जाएगा बारह, जीरो से आपका एक जीरो चला जाएगा, यानी कि दस परसेंट आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया ना? पहले मान लीजिएगा कभी भी ये क्वेश्चन जब भी आए, ये आपका बार बार आएगा, तो पहले हंड्रेड है उसका बीस परसेंट का इंक्रीमेंट हो रहा है, यानी कि एक सौ बीस आपका हो रहा है। गवर्नमेंट आपको बोले कि एक सौ बीस आपको देना है, लेकिन आप बोल रहे हैं कितना, एक सौ आठ ही, तो कमी कितने का करना होगा? अगर एक सौ बीस से एक सौ आठ पे जाना है तो कितने का कमी, बारह का, कितने पे, एक सौ बीस पे, यानी कि आपका परसेंटेज में हो जाएगा दस परसेंट। समझ में आ गया तो अच्छी बात है, नहीं तो आपका फिर से ही आएगा। चलिए आगे बढ़े हम लोग। अगला आपका सेम क्वेश्चन है कि the radius of a sphere is increased by 140%। पहले वहां पे डिक्रीज हुआ था 40% से, यहाँ पे आपका इंक्रीज हो रहा है 140% से। Then by what percent will its volume be increase. अब बताइए इसमें अगर आप कंसेक्यूटिव लगाने जाएंगे तो ये कितना लंबा जाएगा, जल्दी से सॉल्व कीजिए इसको। चलिए देखिए हम लोग, तो यहाँ पे आपका स्फीयर दे रहा है, स्फीयर का वॉल्यूम, तो वॉल्यूम किस पे डिपेंड करता है, ये आपके रेडियस के क्यूब पे। रेडियस आपका इंक्रीज हो रहा है कितने से, 140% से, तो 140 बाई हंड्रेड आपका कितना हो जाता है, ये आपका हो जाएगा सेवन बाई फाइव, यानी कि पाँच है उसमें इंक्रीमेंट कितने का हो रहा है, सात का। चलिए उसका इनिशियल है और ये आपका है फाइनल। इनिशियल कितना था, पाँच, फाइनल कितना हो रहा है, सात और पाँच बारह, क्योंकि सात जो है आपका क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, तो क्यूब है ना आपका, तो तीन बार लिखे आप पाँच और ये हो गया आपका बारह। पाँच का क्यूब कितना होता है आपका वन ट्वेंटी फाइव, और बारह का क्यूब आपका कितना होता है वन फोर्टी फोर इंटू ट्वेल्व, यानी कि वन सेवन टू एट। ठीक है, आपका पहले एक सौ पच्चीस है, अब कितना हो रहा है वन सेवन टू एट, यानी कि इंक्रीमेंट कितने का one seven two eight minus one twenty five, यानी कि थ्री जीरो सिक्स वन, यानी कि सोलह सौ तीन बढ़ रहा है कितने पे, ये आपका बढ़ रहा है एक सौ पच्चीस पे, इंटू परसेंटेज के लिए हंड्रेड करेंगे, ये जाएगा पच्चीस से चार बार में, ये जाएगा आपका कितने बार में, पाँच बार में, इसको उसका काटेंगे तो ये आपका जाएगा जीरो पॉइंट एट टाइम्स, इसको मल्टीप्लाई कीजिए तो एट थ्री जा फोर पॉइंट, आपका पॉइंट है इसलिए आपका टू ही हो जाएगा। सिक्सटीन एट जा कितना होता है वन ट्वेंटी एट, यानी कि वन टू एट सॉरी 1282.4, यानी कि आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। यहीं पे आप कंसेक्यूटिव लगाने बैठिए, आपका कम से कम वो 5 मिनट लगेगा, ठीक। अगर आपको उससे इजी लगता है तो बिल्कुल आप उससे जाइए, लेकिन मैं उसको प्रीफर इसलिए नहीं करूँगा क्योंकि वो थोड़ा सा कैलकुलेटिव भी हो जाता है और थोड़ा सा वो कंफ्यूजिंग भी हो जाता है, ठीक। यहाँ पे आपका क्लियर कट होता है सब कुछ सामने में। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपका वॉल्यूम का क्यूब दे रखा है ना, रेडियस का क्यूब दे रखा है, वॉल्यूम जो होता है इसका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो बस आप सिंपली 3 बार लिखेंगे, तीनों को मल्टीप्लाई कीजिए, तो 5 इंटू फाइव इंटू फाइव यानी कि 125 और 12 इंटू ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व यानी कि 1728। इसके बीच का गैप कितने का, 1603 का, कितने पे, तो 125 पे परसेंटेज के लिए इंटू 100 करेंगे, ये आपका कितना हो जाएगा 1282.4%, ठीक। चलिए आगे बढ़े हम लोग। फिफ्टींथ क्वेश्चन आपका रिपीटेड है, देखिए मतलब कि रिपीट नहीं है, आपका डेटा बस चेंज हो रहा है कि price of sugar increased by 18%, expenditure को आपको 12% ही बढ़ाना है, तो by what percent should he decrease his consumption. जल्दी से इसको सॉल्व कर लीजिए, ऐसा बहुत सारा क्वेश्चन आएगा आपका। चलिए हो गया होगा अभी तक। मान लीजिए कि पहले उसका 100 था, तो अब बोला कितना जा रहा है उसको कि 18% बढ़ाया गया, यानी कि 118, लेकिन उसको कितने पे जाना है, 112 पे ही जाना है, ठीक। तो इसके लिए उसको क्या करना होगा, कितने का कमी, 6 का, कितने पे, 118 पे, यानी कि 6 डिवाइडेड बाई 118 इंटू 100, ठीक है। इसको आप काटेंगे, आपका ये आंसर आ जाएगा कितना, देखिए ये 3 बार में जाएगा, ये आपका जाएगा 59 टाइम्स। इसको अप्रॉक्स आप 60 मानेंगे तो ये आपका कितना हो जाएगा 20, 20 से थोड़ा कम, यानी कि ऊपर में ये आपका 5 से थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, 5 से स्लाइटली बड़ा होना चाहिए, यानी कि 5 में पॉइंट में थोड़ा सा बड़ा, यानी कि कितना आपका ऑप्शन 1 5.1% करेक्ट हो जाएगा। इसमें आपको थोड़ा सा एस्टिमेट, एस्टिमेशन का गेम लगाना होगा, ठीक है ना। आप एस्टिमेट करेंगे आंसर तभी आपका आएगा, नहीं तो आप एग्जैक्ट वैल्यू पे अगर आप जाना चाहेंगे तो वो थोड़ा सा आपका टाइम टेकिंग हो जाएगा, इसलिए थोड़ा सा इसमें कैलकुलेशन में दिमाग लगाना होगा आपको, ठीक। चलिए फिर से आपका सेम वही क्वेश्चन है कि आपका price of sugar increased by 22%, ठीक, एक्सपेंडिचर को आपको 22% बढ़ाना है, then by what percent should he decrease his consumption nearest to one decimal place. जैसे ही आपका नियरेस्ट बोल है ना, आपको फिर से मतलब कि वही कि एस्टिमेट करना होगा आपको थोड़ा सा, ठीक, ऑब्जर्व करना होगा आपको कि नंबर बोल क्या रहा है आपको। आपका 100 है, ठीक है, इंक्रीज होकर कितना हो रहा है 122, लेकिन आपको कितने पे जाना है 112 पे, यानी कि कितने का 10 का, कितने पे 122 पे इंटू 100, ठीक। आप इसको काट कुट कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक। आगे बढ़े हम लोग, फिर से वही है, ये भी आपका वही है, सेम क्वेश्चन, सेम ये भी वही है, आप लोग इसको खुद से करेंगे, ठीक है, कुछ भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, आपको पीडीएफ मिलेगा, उससे हर एक क्वेश्चन आप लोग खुद से सॉल्व करेंगे। चलिए ये आपका एक नया क्वेश्चन है कि बहुत आसान क्वेश्चन है, एक यार हलवा क्वेश्चन है बिल्कुल। If 85% of a number is added to 75 then the result is the number itself, ठीक है, तो बताना है कि व्हाट इज द नंबर। 85% एक नंबर का 75 में जब ऐड करते हैं तो वो नंबर खुद ही आ जाता है, ठीक, तो आपको बताना है कि वो नंबर क्या है। इतना टाइम एनफ है इसके लिए। देखिए 85% प्लस 75 जब हम लोग करते हैं तो ये कितना हो जाता है हमारा 100%, क्योंकि कोई भी नंबर क्या होता है खुद में 100%, यानी कि 15% हमको कितना दे रखा है 75 दे रखा है, तो 1% कितना हमारा हो गया 5 के बराबर, तो हमारा 100% क्या हो गया, ये हो जाएगा हमारा 500, यानी कि हमारा ऑप्शन 1 करेक्ट हो जाएगा। ठीक, इजी क्वेश्चन था, इसको दोबारा समझाने का जरूरत नहीं है, आई थिंक आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो लास्ट क्वेश्चन आज का आपका है, बहुत इजी क्वेश्चन कि 40% आर द पासिंग मार्क्स, यानी कि पासिंग मार्क्स है 40%, a student gets 250 marks yet fails by 38 marks, यानी कि 258 मार्क्स आ रहा है, सॉरी 250 मार्क्स उसको आ रहा है, फिर भी वो 38 मार्क्स से फेल हो जा रहा है। तो आपको बताना है कि मैक्सिमम मार्क्स यानी कि टोटल मार्क्स क्या होगा, ये आपको बताना है। चलिए इतना टाइम एनफ है इसके लिए। 40% इसका पासिंग मार्क्स है और 250 लाने के बाद भी 38 मार्क्स से फेल हो रहा है, यानी कि पासिंग मार्क्स कितना हो गया आपका 288। तो आपको बताना है कि मैक्सिमम यानी कि 100% क्या होगा, तो 100% आपका हो जाएगा 288 डिवाइडेड बाई 40 इंटू 100, 5 से काटेंगे तो ये जाएगा आपका 5 ने 20 से काट दीजिए, ये जाएगा आपका 5 बार में, ये जाएगा 2 बार में, ये आपका हो जाएगा 144, यानी कि आपका कितना हो जाएगा 4 इंटू फाइव ट्वेंटी, यानी कि बचेगा 2, फोर इंटू फाइव बचेगा 2, फाइव इंटू फाइव, फाइव वन जा फाइव, यानी कि 720 आपका ऑप्शन 1 करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, दोबारा समझाने का तो इसको ज़रूरत है नहीं, बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है। और चलिए तो आज का सेशन यहीं पे ख़त्म होता है आपका। आई होप आप लोग को कुछ समझ में आया होगा, और कुछ डाउट है तो इसको दोबारा देखिए, और उसके बाद भी नहीं समझ में आता है तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आप वहाँ पे बताइए कि आपको क्या डाउट आ रहा है, आपको नेक्स्ट सेशन में सब कुछ क्लियर कर दिया जाएगा। और वो फ्रैक्शन वाला जो वैल्यू हो सकता है कि आपको उसमें प्रॉब्लम आ रहा हो, तो आप उसको प्रैक्टिस कीजिए, उसको, उसका कोई और तरीका नहीं है, आपको बार बार प्रैक्टिस करना होगा तभी आपका वो क्लियर होगा। ठीक, और वो क्लियर करना बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। आई होप आप लोग को अच्छा लगा होगा सेशन, कुछ ना कुछ नया सीखने को ज़रूर मिला होगा। तो कल हम लोग एक नए सेशन के साथ मिलते हैं। चलिए, थैंक यू।